चलो आज बनाते हैं gajar ka halwa, वो भी बिना घिसे और बिना मेहनत किए बिना। तो नॉर्मली ना gajar ka halwa बनाने में बहुत मेहनत लगती है और वो भी गाजर छोटे छोटे रहते हैं। तो गाजर को ग्रेट करते टाइम ना हमें हाथों में लग जाता है, तो आज नहीं लगेगा और आज गाजर जल्दी से पक जाएगा। नॉर्मली गाजर के हलवे को ना बनाने में बहुत टाइम जाता है क्योंकि उसको ना सबसे पहले घिसना होता है और उसको ना पकाना होता है तवे पे। तो तवे पे पकाने के लिए ना उसको बहुत समय लगता है। आज सिर्फ बना रहे हैं gajar ka halwa, वो भी सिर्फ 15 मिनट में। तो अभी ना सर्दियों का मौसम चल रहा है तो लाल लाल गाजर तो आपको किधर भी मिल जाएगा। तो इधर मैंने आधा किलो जितना गाजर लिया है सिर्फ 20 रुपए में। देखो मैंने बोला था ना आधा किलो गाजर, वो भी सस्ता मिल जाएगा। तो इधर मैंने एक कुकर लिया है, इधर 2 चम्मच घी डाल दो। घी को मेल्ट होते ही हमने जो गाजर को टुकड़ा टुकड़ा किया था ना, बस वही डाल देना है। वैसे इसके अंदर ना पानी बिल्कुल भी नहीं जाएगा, गाजर के अंदर ना ऑलरेडी पानी होता है। तो थोड़ी देर के लिए हमें धीमी आंच पे रोस्ट करना है। इधर मैंने बड़ा वाला इलायची डाला है, उसके छिलके भी डाले हैं क्योंकि इसमें ना फ्लेवर अच्छा बढ़िया सा आ जाएगा। तो थोड़ी देर के लिए कुकर को ढक के रख दो। तो 2 मिनट के बाद देखो पानी निकलने लगा है। तो गाजर ना थोड़ा सा पक भी जाएगा कुछ इस तरह से। तो अभी हमें क्या करना है कि मैंने इधर 4 से 5 चम्मच केसर वाला दूध लिया है। अब अगर आपके पास केसर नहीं है तो कम्प्लीटली ऑप्शनल है, बस 3 से 4 चम्मच दूध डाल दो ताकि ना कुछ भी नीचे से जल ना जाए और चिपके ना। अभी कुकर का ढक्कन कर दो बंद और हमें हाई फ्लेम में 2 विसल बजाना है। 2 विसल के बाद हमारा जो गाजर है वो बिल्कुल पक जाएगा। देखो बहुत ही बढ़िया सा पक गया है। एक बार चेक कर लो हाथों से। बस 2 से ज़्यादा विसल मत बजाना, नहीं तो ना नीचे से चिपक जाएगा। अभी मैशर के वजह से हमें उसको मैश करना है। पाव भाजी का मैशर तो आपके पास होगा ही, अगर यह ना होना तो ग्लास के वजह से भी आप इसको मैश कर सकते हो। तो गाजर तो पक गए हैं, अभी हम इसके अंदर डालेंगे दूध। तो इधर हमें 1.5 ग्लास जितना दूध डाला है, यानी कि 350 ml। तो दूध डालने से क्या होगा कि गाजर के अंदर ना मावा क्रिएट होगा, यानी कि हमें ऊपर से मावा डालने की ज़रूरत नहीं होगी। तो इधर मैंने ना मावा के लिए फुल फैट यानी कि जो फुल क्रीम वाला दूध आता है ना, वही दूध का इस्तेमाल किया है, क्योंकि मावा ना फुल क्रीम वाले दूध से ही बनता है। अगर आप टोन milk लोगे ना तो मावा नहीं बनेगा, पर फिर भी अगर आपके पास फुल क्रीम वाला दूध नहीं है ना तो आप टोन milk का भी इस्तेमाल कर सकते हो। हलवे को हमें मीडियम हाई फ्लेम में पकाना है। तो धीरे धीरे करके ना हलवा सारा दूध अब्जॉर्ब कर लेगा, यानी कि जो दूध है वो उसमें मावा का क्रिएट होने लगेगा और हमें पता भी नहीं चलेगा कि इसके अंदर हमने मावा डाला था या फिर दूध डाला था। तो इसके बाद ना हमें चीनी डालना है इस स्टेज पे। तो चीनी मैंने आधा कप इस्तेमाल किया है। तो थोड़ी देर के बाद ना हलवे में कलर चेंज होने लगेगा, ताकि समझ जाना कि हमारी जो चीनी है वो मेल्ट हो चुकी है और दूध भी सारा गाजर के हलवे ने ऑब्जर्व कर लिया है, यानी कि दूध का मावा बन गया है।
बस हमारा gajar ka halwa तैयार है, आप ऊपर से ड्राई फ्रूट डाल सकते हो। वैसे हलवाई वाले के उधर ना जैसे बिल्कुल भी टाइम नहीं रहता है, उनको ना बहुत सारा हलवा बनाना रहता है तो वो लोग इस तरह से ही gajar ka halwa बनाते हैं बिना मेहनत के और बिना घिसे और कुकर में झटपट बन जाएगा, बिल्कुल बाहर जैसा टेस्ट आएगा और फ्लेवर आएगा। तो ऐसे नए नए आइडिया के लिए और रेसिपी के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.